हाई प्रेंट्स नमस्कार आज हम बात करेंगे डेली रूटिन की पेंट्रोल और डीजल के बारे में इसके बारे में आज कर बहुत चर्चा हो रही है कि इस से अच्छा तो कॉंग्रेस गोवर्मेंट अच्छी थी जिस टाइम पेंट्रोल डीजल के बहुत ही कम थे आज जो अच्छे दिन के वादें किये थे मोधी सरकार इन आज पेट्रॉल डिजल की कीमत इतनी पहुंँच गी तो इसका क्या कारण है कि पेट्रॉल डिजल मोधी सरकार गवर्णने जादा जा रहा है और कोंग्रेस सरकार में कम थे और मोधी सरकार इसमें कितनी chain duty और कितना और यह बढ़ाया है राज्यों ने और सेंडरल गवर्ण ने मिला के और जब यूपिया की सरकार थी तो वो कैसे सबसीडी देती थी और वो सबसीडी का बोज कहां जाता था वो उसकी आज चर्चा हम करेंगे जब जब इंटरेशनल मार्केट में तेल के दाम बढ़ते थे तो कोंग्रेस सरकार सबसीडी बढ़ा देती थी उस पेट्रॉल और डिजल के उपर लेकिन वो सबसीडी का पैसा कहां से लाती थी उसके बारे में आज अपन चर्चा करेंगे और मौदी सरकार ने अभी जो बरतमान में पेट्रॉल डिजल के रेट इतना हाइ क्यों किये गए बलकि international market में तेल के दाम नीचे हैं फिर भी अपने इंडिया में पेट्रोल और डिजल के दाम बहुत ही उपर है इसका क्या कारण है इसका एक रिजन अपना भी देखते हैं देखिए सब्सक्राइब मैं आपको एक कंपरेजन करके बताता हूँ कॉंग्रेस गोवर्मेंट और मोधी गोवर्मेंट के बीच में क्या मेजर डिप्रेंस है पेट्रोल डिजल का ये देखिए यूपीए 2 का कारिकाल के बारे में अपन चर्चा करते हैं उस वक्त तेल की कीमत 112 डॉलर परती बेलर थी इंटरनेशनल मार्केट में जब इंडिया इंटरनेशनल मार्केट से तेल खरीद रहता तो एक डाइम ऐसा भी आया जो एवरेज तेल की कीमत 112 डॉलर परती बेलर र 80 देखिए अब अभी मोधी सरकार हैं एक जून 2021 को तेल की कीमत इंटरेशनल मार्केट में 66.40 डोलर परती बिरल है अब अंतर देखिए आप ये 2014 की रेट बतारों में आपको उस वक्त 112 डोलर परती बिरल पहुंच गया था तेल इंटरेशनल मार्केट में अभी वरतारान में 66.40 है तो अब कितना डिप्रेंस है और अभी पेटरोल की कीमत 101 परती लिटर है अपने इंडिया में और डिजल की 96 परती लिटर है अब देखिए उस वक्त 112 डोलर परती बिरल था तो भी तेल 65 रुपी था अपने इंडिया में और अभी इंटरेशनल मार्केट में 66 डोलर पिर भी अपने इंडिया में रेट 101 लीटर है परती लीटर अब आप सोच सकते हो कि इतना डिक्रेंट क्यों है इतना डिक्रेंट का दोनों को टेक्सेस को जोड़े तो 300% एक्ष्ट्रा ड्यूटी इस तेल पर बढ़ा दी गई है अगर इस 300% ड्यूटी अगर वो सेम टेक्सेस अगर रहते अभी वर्तमान में UPA2 के कारिकाल में जो टेक्सेस थे वो टेक्सेस अभी रहते तो अपने इंडिया में पेट्रोल के कीम्मत 101 नहीं सित्तर रुपए होती यानि 300% यानि 30 रुपए एक्स्ट्रा परती लिटर पर इन्हों ने अपने वेट और एक्साइज डिट्यू सेंटर गवर्मेंट और राज्य सरकान दोनों अगर यह नहीं होता तो आज आपको सित्तर रुपए में पेट्रोल मिलता अब चर्चा है कि आप यह टेक्सेस कैसे बढ़े है टेक्सेस का भी मैंने आपको पूरा बता रखा है देखिए 16 माई 2014 को पेट्रोल की बेस प्राइस थी 48 रुपए देखिए और एक्साइज ड्यूटी उस वक लग रही थी 9.48 रुपए टेक्सेस के रुप में डिलेर का कमिशन लग रहा था 2 रुपए और राज्यों का वेट लग रहा था 11.9 और टोटल कीमत आरी थी 71.41 उस वक ठीक ह और अब आज present time में बतारा हूं मैं आपको आप यह comparison आप देखिए लिजिए मौदी सरकार का और इसका यह बेस प्राइस अभी क्या है अभी 39 बेस प्राइस है बेस प्राइस उस वक ज़्यादा थी इस वक बेस प्राइस का में लेकिन उस वक्त exercise duty 9.48 थी और अभी exercise duty 32.9 है सबसे ज़्यादा अंतर इसमें आ रहा है यह exercise duty सारा टेक्स सेंटर गवर्नमेंट के जा रहा है और उस वक दिलर का कमिशन भी सिर्फ 2 रुपे था अब दिलर का कमिशन भी बढ़ गया 3.79 का कमिशन हो गया है उस वक राज्यों का वेट 11.9 है राज्यों का वेट 21.9 है निसे जाल में मुधी सरकार में 300% का tax collection एक्स्टर बढ़ाया है अब आप देख सकते हैं 300% एक्स्टर इन के उपर वेट और यह सब टैक्सेस बढ़ाया है अब स्वाल यह आता है कि अगर क्यों बढ़ाया है अगर क्या दूरुज पड़ है आखिर क्या दुरूज पड़ी ह लोगों के मन में यह जहन है कि आकर UPS सरकार पैसा कहां से लाते थी जब जब इंटरनेशनल मार्क में लेटे बढ़ती थी तब UPS सरकार सबसीडी बढ़ा देती थी और अपने यह पेट्रोल डिजल के दाम नहीं बढ़ते थे लेकिन ऐसा मोधी सरकार क्यों नहीं कर रही है मो पेट्रोल डिजल के उपर सबसीडी क्यों नहीं दे पा रहे है कि उसका क्या कारण है आई अभी अपन देखते हैं इसका एक कारण मेदर यह था कि UPS सरकार ने बहुत से ज़्यादा सबसीडी दे दी उसका बहुत अभी वर्तमान में सेंट्रल गवर्ण के उपर पढ़ रह है वो अपन आगे देखते हैं आईए देखिए अब हम बात करेंगे कि UPS सरकार में पेट्रोल डिजल के दाम क्यों नहीं बढ़ते थे उस वक्त तो इंटरनेशनल मार्कें में पेट्रोल की रेट और सबसे ज़्यादा हाई थी मैंने बताया था 112 बेरल परती डोलर थी फिर भी UPS सरकार ने पेट्रोल डिजल के दाम नहीं बढ़ाए थे उसका सबसे कारण था अभी आपन जानेंगे उन्होंने जब जब इंटरनेशनल मार्केट में रेटे बड़ी तो UPS सरकार ने क्या किया कि तेल कंपणियों को ओयर बोंड जारी कर दी सबसेडी के रूप में सबसेडी दी जारी थी उस सबसेडी का बॉंड बना के जो अपनी इंडियन की ओयल कंपनिया है उनको दे दिया था और वो व्यास सहीत अब उनको चुकाना है दीरे दीरे अब उनकी परिपकतारासी है अपन यह कह सकते है एक तरकी MD है जो आपको 10-10 साल में पकरी है वो सब सबसेडी है जो अब मैच्वर हो रही है और उसको इंट्रेस सहीत अब कंपनियों को पेमेंट करना है तो यह जो सबसीडी का अब यूपीय सरकार के टाइम जो दी गई सबसेड़ी का बाहर अभी वर्दमान में मोदी सरकार को उपर पढ़ रहा है सबसे बड़ी कारणी है इसलिए गवर्मेंट सारे टेकसेस वगरा बढ़ा रखे है क्यों क्योंकि अगर वो सबसीडी जो अभी मेच्वर हो रही है वह पेमेंट देना है अगर वह पेमेंट नहीं देंगे तो डिपार्टल की सेरी में गवर्मेंट आ सकती है इसलिए सरकार ने रेट कम नहीं किये ह तो उस वक्त अपनी रेटे पपलिक को रेटे कम करने के चकर में पपलिक को सबसिड़ी दी गई और अब सबसिड़ी का बाहर वापिस पपलिक के ही पट रहा है आप ये समझ लें इसमें कि आकरी कटना तो बुझे है को ही है तर्बुझा चक्कू के उपर पड़े चक्कू तर्बुझे के उपर पड़े कटना आम इंसान को ही है इसमें सरकार गवर्नमेंट कई से भी payment नहीं लाती है payment अपन से ही लेती है और अपन को ही देती है, जब Old Home उस वहला तैंज आफनंते ही जारी किया थे इन तेल कंपनियों के जब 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 रेटे बढ़ती थी इंट्रेशनल मार्के में तब तब UPS सरकार तेल कमपनियों को oil bond जारी करते थी और आम पब्लिक पर उस तेल का जब वहां बढ़ती थी तो आपने कीमते नहीं बढ़ती आपने कीमते लगवक इस्तिर रहती थी इस इनकी परिपकता टाइम था जो यह bond UPS सरकार ने जारी किया थे वो 10 से 20 साल के बीच में थे अब 10 से 20 साल के मेचुरिटी का वक्त अब देरे देरे आ रहा है अब मोदी सरकार को इसका पेमेंट करना है इन बांड का इन बांड का भुकतान इसके कुल रासी हो गए है एक करोड 31 लाख करोड रूपए यह ब्यास सहीद बता रहा हूं मैं आपको मतलब एक करोड 31 लाख करोड रूपए अब मोदी सरकार को चुकाने हैं 2026 तक 2026 से पहले पहले हर साल मेचुरिटी आ रही है और उसको टोटल विडियो है एक करोड 31 लाख रूपए मोदी सरकार को वेल कम यूँ होते नहीं है देखिए अगर यह पेमेंट अगर यहां से टेक्सेस के रूप में न संसेयर निकर रहा है अभी मार्च 2021 में मार्च 2021 से 2023 के बीच यह पेमेंट करना है, 2020 और 2023 के बीच में एक करोड 31 लाख का पेमेंट करना है देख रीजेंए बाप इस वर्ष 20,000 करोड रूप में चलता है इस 2021 में मुद्धी गवर्मेंट को 20,000 करोड का बुक्तान करना है ओल कम्पीनियों को अक्टूबर और नॉबर के बीच में 5,000 करोड का बुक्तान करना है जिसका अगर इंट्रेस्ट मिला दिया जाए तो 20,000 करोड रुपे हो जाते हैं देखिए मूल पुझी तो 5,000 करोड है लेकिन उसके उपर 10,000 करोड का इंट्रेस्ट हो गया है 10 साल में अब आप देख लिए वो सबसीडी आज हमारे रूप में एक नुकसान के रूप में आ रही है अगर उस वकर सबसीडी नहीं दी होती तो ये 10,000 कर इंट्रेस्ट नहीं लगता और जो चल रहा था वैसी चलता होता तो वो उस चकर में हो गया है अब अभी 2023 में मोदी गवर्न को 22,000 करोड देने है और 2024 में 40,000 करोड देने है और 2026 में 37,000 करोड देने है अब यह देखे लिए अब यह सारा खेल मैंने आपको बता दिया कि उस वक्त अभी लोग यह पूछत अब अब यह दो जो पूछते है और इंटर्थेंटर्णल मार्केट में रहे थी फिर भी अपने यह पेट्रोल की रहे डाउन थी उन्हें बहुत अची अच्छी थी आकर मोदी सरकार सबसीडी क्यों ने थी वो भी तो सबसीडी दे सकती अरे भाईया वो भी तो सबसीडी और आकिरी पेमेंट आएगा कहां से अखिर पेमेंट आएगा तो इंकम टेक्स गोएटो पास कैसे हा सकता इसी के रुप में आएगा थो अभी मोदी सरकार के पास हाथ बंदें वो आपको सबसीडी नहीं दे सकती क्यों क्योंकि उनको यह भुकतान करना है अगर यह भुकत और पूर्व की सरकार थी जो सबसेटी दे सकती थी क्यों क्योंकि वो बोंड जारी किये थे और बोंड अब परिपक हो रहे हैं उसका पेमेंट अब मोधी केवर्मेंट को करना है इसी के साथ आज यहीं अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिपेक्शन सबसे पहले आपको मिलती रहें और ऐसे ही नोलेजबल वीडियो में आपके लिए लाता रहूँगा